आज यह अभी इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं अज जुम्ह तो मेरी दिल की गिनाईयों से आपको जुम्ह मुबारक यह देखो वन डे अगो अप्लोड़ेट 6.8k व्यूज अल्हम्दलिल्ला बेट चले अले बेट चले बेट ये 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 अलो तो आज को होगा कि आप हिरान हो जाएंगा तो सबसे पेले मैंने ये कुछ चीज़े अर्डर की थी तक्रीन मन दरास पर सेल थी तक्रीमन यह मुझे पढ़ा है और दूसरा कल रात को हम टीवी लेने गए थे तो वह भी आपको दिखा रहा हूं उसमें अपना चैनल खोलके में आपको दिखा रहा हूं और तीसरी खुशी यह है के जी आज जुम्मा तो मेरी दिल की गिनाईयों से आपको जुम्मा मुबारक तो आज तो गाइस अभी देखें जो चीज हमें एक से अल्मेबिलिटी अल्ला करें तो मेरी तो उमीद वह ही है कि यह वही चीजे निकलेंगी तो पहले तो यह बॉक्स निकला है तो अभी इस बॉक्स में देखते हैं क्या है तो मैं अभी आपको दराज की भी इसकी शुर्ट यूट्यूब विलोगिंग के लिए मंगवाया है और सबसे पहले यह और कुछ भी नहीं अंदर देख सकते हैं आप यह बेस्ट काम करें और इसकी फ्यूचर वगरा मैं आपको बता रहा हूं तो अभी आप देख लें उसके साथ ही एक माउंट दिया हुआ है जो इसमें अ तो अभी यह देखने के लिए आप रेडी हो जाओ यह देखो यह एक मैंने वाच और ब्रेसलेट मंगवाया था अला करें असली चीज निकले वही निकले क्यूंकि इसका रिव्यू मैंने देखा था तकरीवन दस लोगों में से पांच लोगों ने बताया था कि जी की ब्रेसलेट की चैन में आपको दिखा रहा हूं यह ब्रेसलेट आप देख सकते हो तो इस पे जी उपर लिखा हुआ है हर किंग तो यह देख सकते हो आप यह साइड पर रखते हैं इसकी चैन पतली है इतनी मोटी नहीं है लेकिन कंफोर्टेबल हाथ में पहनने के लिए अब यह यह वाज़ आपन को निकले अदा कहरें और अण हे लकर वाच वह निकले यह जिवाच आप ब्लेक कलर में देख सकते हैं तो इसकी क्वादी कुछ पर इसकी कुछ है मुझे अच्छी लग रही है माशाल stoked है इसकी quality तीसरी चीज जो मंगवाई है मैंने यह है वो यह मैंने इसलिए करता हूं तो जैब में मुबाइल अगरा तंक करती है तो इसमें पड़ी रहेगी तो इसमें मुबाइल डालके देखते हैं मुबाइल डलती है यह जी एक छोटा सा बेग तो शायद इसमें मुझे तो मुबाइल डलेगी लेकिन कोशिश करेंगे नहीं तो चोटे-चोटे सामानों के लिए बेस्ट है यह और इस शापर में कुछ भी नहीं है तो यह देखो अच्छा इसका यह बेल्ड अंदर दिया गया है यह बेल्ड देख सकते हो यह बेल्ड इसमें लगेगा तो यह आ गय देखते हैं यह मेरे पास मुबाइल पड़ा हुए तकरीबन मेरे आइफॉन जतना ही है लेकिन आइफॉन मेरा थोड़ा च्छोटा है तो इसमें मुबाइल डाल के देखते हैं मुबाइल भी डल गयी अलमदल्ला तो यह च्छोटे-चोटे कामों में बेस्ट है वाला है लेकिन यहां ट्राइपोड की क्वालेटी मुझे अच्छी नहीं लगी थोड़ी हल्की कोई मसला नहीं है जो इसका असली फ्यूचर था भी वह चेक करते हैं कि किस भी चीज में फसा हो वहां से आपकी वीडियो शूट हो जाएगी तो अभी यहां पर फसा के देखते है तो गाइज मैंने यहां पर कुछ ऐसा फिट कर दिया है अपना ट्राइपोड कैसा लग रहा है आपको पाकी बेक की क्वालेटी माशाला मुझे बहुत अच्छी लगी और वाज की क्वालेटी भी अच्छी लगी माशाला तो गाइज अभी घर से निकल आया हूँ मैं नमा पढ़ते हैं अभी तो नमाज के लिए देर हो रही थी लेकिन घर जाके मैं आपको दिखाऊंगा सारा टीवी का मतलब कि क्या सीन है तो गैज अभी अलहम्दलिल्ला में नमाज पढ़के आया हूं तो कुछ यह टीवी यह जो ऊपर पड़ी हुई देख सकते हैं आप तो इ अच्छ में आता है नहीं हो बाइसाब पर्स्ट नबर चैनल हमारा आगया है अकील टामरी व्लॉक्स अभी यह चलाते हैं इसको यह जी अमारा चैनल चल गया बाइसाब यह देखो अमारी शोट्स तो गैज नीचे मेरे वीडियो आ रहे हैं आप देख सकते हो तो अभी मैं मैं आपको दिखा रहा हूं जी एक अच्छी चीज जिस पर मेरा दिल खुश हुआ है यह देखो वन डे अगो अपलोड़िट 6.8 के व्यूज अलहम्दलिल्ला तो गैस मैंने आपको टीवी का रिव्यू वगरा दे दिया था तो गैस अभी बस बी टाम हो रहा है जी आठ ब बिल्कुल ही आप यह वाली वीडियो देख सकते हो यह वाली जो वीडियो है तो इसमें मैंने इतनी अच्छी अच्छी सिनेमेडिक शोट्स एक बार जाके जरूर देख लेना तो अभी चलते हैं जी जिंगर वगरा लेते हैं और मज़े से खाते हैं तो गैसे जोहेब आग अब हो रहा है देखो बीच में फुट पाथ भी लगा लिए हम आगे हैं जी दुकान पर तो यह आगे दुकान है जी ओट एंड स्पैसी तो यहां से खरिदते हैं जिंगर बर्गर वगरा और उसके बिल्कुली राइट एंड पर जी एम एंड पी कोरियर तो आगे कोई रे आगे में तो अलाबाख खेर करेगा फलस्तिन बाले मुसल्मान भाई हो गागी रेली आप देख सकते हो यह जा रहें अब हाई हाई है कि यह जारे है तो गाईजे कुछे मेन्यू है ओट एंड स्पैसी का देख सकते हैं आप पढ़ सकते हो जिंगर बर्गर तीन सो बीस रुपेगा है वागी है सारा मेन्यू है आप पढ़ सकते हो तो गाईज हमने तो फिलाल पांच जिंगर बर्गर का आटर दे दिया है तो भी वह जब तक बने कहां चल रहे हैं वह वह कहां जा रहे हो जारा भी शौर में बनवाने जाने शौर में किसके लिए लाला चंगेज खाएगा लाला तो फाइनली हम आगे हैं जी अलजनत चिकन शौरमा और उसके लेफट एंड पर अलजनत बर्गर पॉइंट तो यह से शौरमे लेते हैं तो उसके बाद चलते हैं जी अपना बर्गर हो गया लेते हैं उसके बाद सीधा घर तो गाईज यह देखो कैसे जिंगर फ्राइ हो यह अपना फ्राइब मश्चीन है और इस पर पकाते हैं शायद अब तो यह वाले पांच जिंगर वर्गर हमारे पड़े हुए है तो बस अब बच आपर में टालने के जहरें उसके बाद नेके जाने के घर बाकी यह खड़ा हुआ है यहां पर यह जाए हुआ है अब यह द अब यह देखो तीन एक शोपर में डालें और इसके लाबा दो दूसी शोपर में डालें कि भाई तो गाइज अभी सीन क्या हुआ इसके हाथ में शोपर है शोर में इसमें पढ़ें जो जोहेब ने चंगेज को दिये तो चंगु ने इसको मदा कि हम स्पीड में आ रहे थे यहां देख पुल में स्पीड में आ रहे थे तो चंगु ने मदा की जोहेब से के मैं भी शापर गई जोहेब ने पूछा किदर गई चंगु ने पोला वो पीछे रोड पे पड़ी हूए जोहेब ने सिलो की बाइक अब यह पानी देख ओम को अमयगोड वेट बेट बेट चलें अब ये जिए जिनगर भर हम लेके घर पहुंच घर और यह बचों की खुशी देख सकते याप अलिजगा चाहिए